हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का jobs के इस नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Railway Technician से संबंधित कि अब तक किस जोन में कितने फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं और कौन सा जोन सबसे टफ होने वाला है आपके लिए और कहाँ से आपको फॉर्म अप्लाई करना सही रहेगा, नहीं सही रहेगा, इसके बारे में जानेंगे। सबसे ख़तरनाक जोन भी देखेंगे कि कौन सा आपके लिए हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं और दिखाते हैं सारा डाटा आपको, उसके बाद चर्चा करेंगे कहाँ से आपको अप्लाई करना चाहिए। तो सबसे पहले ये जान लीजिए आप लोग कि ये कोई भी ऑफिशियल जानकारी नहीं है, ये सारा आपका डाटाबेस जो लिया गया है ये कहीं ना कहीं फॉर्म अप्लाई कर किए जा रहे हैं, उसके हिसाब से सारा ये डाटा निकाला जा रहा है और इसके हिसाब से अपने आप जो समझ में आ रहा है, यानी हम लोगों को जैसा लग रहा है ये आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है। बट ये नहीं कि ये ऑफिशियल कोई जानकारी है आपके लिए, तो आप इस डाटा को मान भी सकते हैं, नहीं भी मान सकते हैं। तो इस तरह के जो डाटा निकाले जाते हैं काफ़ी तहत ये सही होते हैं, बट कुछ परसेंट में गलत भी हो सकते हैं। तो आप लोग इसको ज़्यादातर मान के चलिए कि हंड्रेड परसेंट सही होगा। हज़ार दो हज़ार का अंतर होता है फॉर्म फिलअप में, ये लास्ट में आपको ऑफिशियल आएगा उसके बाद ही पता चलेगा। बट अब तक का देखते हैं कि कितना फॉर्म कहाँ से अप्लाई हुआ है। टोटल Technician का कितने फॉर्म अप्लाई किए गए किस जोन से ये डाटा दिया गया है, जिसमें अहमदाबाद में देखिए सात सौ इकसठ सीट पे इकतालीस हज़ार पाँच सौ से एक बयालीस हज़ार पाँच सौ के अप्रोक्स आपका यहाँ पे फिलअप हुआ है फॉर्म। ये इसके अंदर यहाँ पे फिलअप हुआ है, ऐसा नहीं है कि दो डाटा हम लेकर के आए हैं, बट कोई हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि यही होगा या फिर ये होगा। तो इसलिए मैंने एक हज़ार के अंतर का यहाँ पे अंतर दिया है, जिससे कि आपका ये डाटा इसके अंदर ही रहे। अगला है आपका अजमेर में देखिए पाँच सौ बाईस सीटें हैं, जिसमें आपका साढ़े सत्ताईस हज़ार से लेकर साढ़े अट्ठाईस हज़ार तक फॉर्म फिलअप हुए हैं। अगला है आपका बेंगलोर, बेंगलोर में देखिए साढ़े तेरह हज़ार से लेकर के साढ़े चौदह हज़ार के बीच में यहाँ पे अप्लाई हुआ है। अगला है आपका भोपाल, भोपाल में चार सौ बावन सीटें हैं, जिसमें आपका पच्चीस साढ़े पच्चीस हज़ार से लेकर साढ़े छब्बीस हज़ार के आसपास अप्लाई हुआ है। अगला है आपका भुवनेश्वर, देखिए यहाँ पे डेढ़ सौ सीट है, जिसमें दस हज़ार से ग्यारह हज़ार ही फॉर्म अप्लाई हुआ है, तो काफ़ी कम सीट है, बट अप्लाई भी यहाँ से काफ़ी कम हुआ है। तो आपको जोन सेलेक्ट करने से पहले आपको ये सारा डाटा देखना पड़ेगा कि आपके लिए सही कौन है। बिलासपुर देखिए आठ सौ इकसठ सीट है, लेकिन यहाँ से साढ़े चौंतीस हज़ार से साढ़े पैंतीस हज़ार फॉर्म अप्लाई हुआ है। अगला है आपका यहाँ पे एक सौ ग्यारह है चंडीगढ़ में, देखिए यहाँ पे साढ़े नौ हज़ार से साढ़े दस हज़ार के आसपास फॉर्म अप्लाई हुआ है। अगला है आपका चेन्नई, चेन्नई में देखिए आठ सौ तैंतीस सीटें हैं, जिसमें आपका साढ़े छब्बीस हज़ार से साढ़े सत्ताईस हज़ार के आसपास फॉर्म फिलअप हो चुके हैं। तो आपको फॉर्म फिलअप करने से पहले आप सभी को ये डाटा देखना पड़ेगा और लास्ट में समझते हैं कि कहाँ से भरेंगे तो आपको सही रहेगा। जैसे गोरखपुर है दो सौ पाँच सीट है, तो यहाँ से देखिए काफ़ी कम यहाँ पे भी अप्लाई हुआ है, साढ़े चौदह से पंद्रह हज़ार के आसपास। अगला है आपका गुवाहाटी, गुवाहाटी में देखिए छः सौ चौबीस सीट है, जिसमें साढ़े पच्चीस हज़ार से साढ़े छब्बीस हज़ार के आसपास अप्लाई हुआ है। अगला है आपका जम्मू श्रीनगर दो सौ इक्यानवे यानी लगभग तीन सौ सीट है, जिसमें आपका साढ़े बीस हज़ार से साढ़े इक्कीस हज़ार के आसपास यहाँ पे अप्लाई हुआ है। अगला आपका कोलकाता, कोलकाता में पाँच सौ छः सीट है और इसमें भी आपका तेईस हज़ार से चौबीस हज़ार के आसपास फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। अगला आपका मालदा दो सौ पचहत्तर सीट है, जिसमें आपका दस हज़ार से ग्यारह हज़ार सीट ग्यारह हज़ार अप्लाई हुआ है फॉर्म। बट ये मुझे जहाँ तक लग रहा है काफ़ी अच्छा है, क्योंकि तीन सौ के आसपास है और काफ़ी कम यहाँ से आपका एप्लीकेशन हुआ है।
मुंबई में देखिए बारह सौ चौरासी सीट है और यहाँ से इक्यावन हज़ार से बावन हज़ार के आसपास अप्लाई हुआ है। अगला आपका मुजफ्फरपुर, देखिए यहाँ से चौदह हज़ार के पंद्रह हज़ार के आसपास हुआ है। अगला आपका पटना दो सौ इक्कीस सीट पे साढ़े चौदह हज़ार से साढ़े पंद्रह हज़ार के आसपास अप्लाई हुआ है। अगला आपका प्रयागराज तीन सौ अड़सठ सीट पे उन्नीस हज़ार से बीस हज़ार अप्लाई हो चुका है। अगला आपका रांची साढ़े तीन सौ सीट है जिस पे आपका बीस हज़ार से इक्कीस हज़ार अप्लाई हो चुका है। अगला आपका सिकंदराबाद, सिकंदराबाद में सात सौ चौवालीस सीट है और यहाँ पे सत्ताईस हज़ार से अट्ठाईस हज़ार के आसपास अप्लाई हो चुका है। अगला है आपका सिलीगुड़ी में तिरासी यहाँ पे सीटें हैं और नौ हज़ार से दस हज़ार के आसपास अप्लाई हो चुका है। अगला है आपका तिरुवनंतपुरम दो सौ अठहत्तर सीट है जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे तेरह हज़ार से चौदह हज़ार के आसपास अप्लाई हुआ है। तो आइए देखते हैं कि सबसे बेस्ट जोन आपके लिए कौन सा हो सकता है। इसको हम दो चरण में देखेंगे, जिसमें आपका 500 प्लस सीटें जिसमें है उसको हम देखते हैं सबसे पहले। उसके बाद 500 से कम सीटों में कौन सा आपके लिए सेफ जोन रहेगा, यानी कम सीटों में कौन सा सेफ जोन हो सकता है आपके लिए, ये भी देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि सबसे ज़्यादा सीटों में कौन सा है। जैसे आप 500 प्लस देखें तो अहमदाबाद, अजमेर और आपका बिलासपुर, चेन्नई, गुवाहाटी, मुंबई और आपका एक सिकंदराबाद होगा और एक है सिकंदराबाद। तो देखिए इसमें अगर देखा जाए तो मुझे सबसे सेफ़ आपका लगा पहले नंबर पे आप सिकंदराबाद, ये भी देख सकते हैं सत्ताईस हज़ार से अट्ठाईस हज़ार के आसपास फॉर्म अप्लाई हुआ है। और आप मुंबई को भी ले सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सीट है, बारह सौ चौरासी है, बट फिर भी इक्यावन हज़ार से बावन हज़ार ही अप्लाई हो चुका हुआ है। बट आप गुवाहाटी को देखें, यहाँ से भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए जा रहे हैं, छः सौ चौबीस और पच्चीस हज़ार से साढ़े पच्चीस से साढ़े छब्बीस हज़ार के पास अप्लाई हो चुका है। तो ये भी आपके लिए सेफ़ है, मान सकते हैं, औसतन ये भी सही है। बट कहीं ना कहीं इस बार एक बार देखा गया था जैसे ग्रुप डी में कि आपका जो बहत्तर सब बहत्तर कट ऑफ चला गया था, तो काफ़ी लोग यहाँ से फॉर्म अप्लाई कर दिए थे। पिछला कट ऑफ देख करके यहाँ से कट ऑफ कम जाता है, तो सबसे ज़्यादा इस इसका 2018 में जो ग्रुप डी था उसमें सबसे ज़्यादा इसका कट ऑफ गया था गुवाहाटी का। तो ऐसा नहीं कर सकते कि आपका गुवाहाटी का कम जाएगा, क्योंकि इस यही आप सभी लोग देखते हैं कि पिछली बार कहाँ पे कम गया है वहीं से जाके अप्लाई करते हैं। और कहीं ना कहीं जो भी जाते हैं वो पढ़ाई करने वाले होते हैं, सिलेक्शन लेने वाले होते हैं, तो अच्छे से पढ़ाई करते हैं। और अपने जोन में जो यानी अप्लाई करता है वो या तो बहुत तेज़ होता है या फिर बिल्कुल ही ना पढ़ने वाला होता है, ऐसे ही भरते थे फॉर्म। तो आप ये भी देख सकते हैं यदि आपके जोन में अच्छी खासी वैकेंसी है और आपका औसतन भी फॉर्म अप्लाई किया जा रहा है सभी के बराबर, तो आप अपने ही जोन से करें तो आपके लिए बेटर रहेगा। और अगला है आपका अहमदाबाद में देखिए, यहाँ पे भी आप सात सौ इकसठ सीट है, बट यहाँ पे देखिए इकतालीस हज़ार पाँच सौ से बयालीस हज़ार के पाँच सौ, यानी आप देख सकते हैं कि मुंबई में यहाँ पे बारह सौ चौरासी सीट पे इक्यावन हज़ार से बावन है, बट यहाँ पे इकतालीस हज़ार हो गया है सात सौ इकसठ सीट पे ही। तो आप इसको भी डेंजर जोन में ले सकते हैं। यहाँ पे भी कट ऑफ कम जाता है, इसीलिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई ज़्यादा हो रहा है। अजमेर को देख लीजिए, यहाँ पे पाँच सौ बावन सीट पे आपका सत्ताईस हज़ार ही एप्लीकेशन है, बट यहाँ से तो बिल्कुल नहीं भरना आप अजमेर में, क्योंकि ये काफ़ी टफ जोन है, ऐसे कि यहाँ पे पढ़ने वाले बच्चे काफ़ी अच्छे होते हैं। तो आप यहाँ पे तो बिल्कुल नहीं, अगर इस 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 स्टेट के हैं यानी अजमेर राजस्थान के हैं तो आप यहाँ से बिल्कुल अप्लाई करिए, बट दूसरे राज्य के तो बिल्कुल ना जाए तो मेरे हिसाब से अच्छा रहेगा।
और बिलासपुर से भी आप देखिए, यहाँ से भी आठ सौ इकसठ सीट है, बट चौंतीस हज़ार से पैंतीस हज़ार के यहाँ पे भी टफ हो जाता है। अगला आपका चेन्नई, चेन्नई में आप भर सकते हैं, जैसे छब्बीस हज़ार, साढ़े छब्बीस हज़ार से साढ़े सत्ताईस हज़ार, सबसे बेटर आपको चेन्नई हो जाएगा। उसके बाद आपका मुंबई हो जाएगा, फिर सिकंदराबाद हो जाएगा। तीन जोन ये आपके लिए बहुत ही सेफ है मेरे हिसाब से, बाकी आप देख लीजिए। और दूसरे चरण में देखा जाए सबसे कम सीट में सबसे बेटर आपको होगा कौन सा, तो सबसे बेटर मेरे को लगा है यहाँ पे मालदा। मालदा में काफ़ी कम यहाँ पे कट ऑफ जाता है, दो सौ पचहत्तर सीट पे दस से ग्यारह हज़ार मात्र यहाँ पे अप्लाई हुए हैं फॉर्म। तो आप देख सकते हैं कि सबसे बेटर ये जोन होने वाला है आपके लिए। यदि आप लोग कम सीट पे ही आप लोग सेलेक्शन लेना चाहते हैं और आप यूपी बिहार के आसपास के राज्य से हैं तो आप यहाँ से अप्लाई करिएगा। बट आपको अप्लाई करने से पहले सबसे ये देखना है कि आपका सीट कहाँ पे ज़्यादा है, यानी किस स्टेट में कितनी सीट है, ये देख करके ही अप्लाई करिएगा। अगला है आपका तिरुवनंतपुरम, यहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि मुझे जहाँ तक लगता है कि यहाँ से ज़्यादा डिप्लोमा डिग्री बीटेक वाले होते हैं, तो यहाँ पे आईटीआई वाले बहुत काफ़ी कम मिलेंगे आपको। तो यहाँ से भी अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको देखिए तेरह हज़ार से चौदह हज़ार ही फॉर्म अप्लाई हुआ है अभी तक, तो ये भी आपके लिए बहुत बेटर जोन हो जाएगा मेरे हिसाब से। कम सीट में आप यहाँ से यदि भरते हैं मालदा या फिर तिरुवनंतपुरम या फिर गोरखपुर से भी भर सकते हैं, यहाँ पे भी चौदह से साढ़े चौदह हज़ार ही फॉर्म गिरे हैं, तो ये आपके लिए बेटर रह सकता है। बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, मीडियम वाले में भी डालेंगे तो कहीं से भी आप डाल सकते हैं, मीडियम वाले में देख लीजिएगा, मैंने सारा डाटा आपको यहाँ पे दिखा दिया है। तो दोस्तों ये डाटा देख के कहीं ना कहीं आपको संतुष्टि मिली होगी कि कौन सा सेफ और कौन सा टफ जोन हो सकता है। और इस तरह वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइएगा ताकि आपको आगे भी इस तरह की वीडियो मिलती रहे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, ताकि हमें मोटिवेशन मिले और इस तरह की जानकारी आप सभी के लिए प्रस्तुत करते रहें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डिटेल डाटा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपने ध्यान रखिएगा। Thank you.